नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त फर्स्ट की करंट अफेयर के बारे में, जो कि SSC CGL के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इसमें मैंने 10 क्वेश्चंस रखे हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और दसवां तो इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको प्राउड फील हो सकता है, जो कि इंडिया से ही रिलेटेड है। चलिए हम अपने समय को बिना गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन ये है, हाल ही में विश्व व्यापार संगठन के रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश एंटी डंपिंग शुल्क लगाने में दूसरे स्थान पर आता है? तो इसके ऑप्शन आपके नीचे दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो कमेंट में जरूर बताइए और नहीं पता हो तो हम आपको बताते हैं। इसका सही जवाब होगा भारत। भारत वो देश है जो विश्व स्तर पे दूसरे स्थान पे एंटी डंपिंग शुल्क लगाने में आता है, ये याद रखिएगा जरूर। दूसरा क्वेश्चन जो कि आपके रिलेटेड है, जो कि आप डेली यूज करते हैं, तो चलिए हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है, किन कंपनियों ने हाल ही में आरबीआई से सीमा पार भुगतान लाइसेंस प्राप्त किया है? तो इसका ऑप्शन आपके नीचे दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो कमेंट में बताइए, नहीं पता हो तो चलिए हम बताते हैं। इसका सही जवाब होगा बी, अमेजॉन पे, एडेन एंड विलडेस्क। ये तीन कंपनियां हैं जो कि सीमा पार भुगतान के लिए लाइसेंस प्राप्त किए हैं। ऐसे ही Daily current affair के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है। तीसरा क्वेश्चन है, किस कंपनी ने हाल ही में भारतीय आभूषण बाजार में प्रवेश करने के लिए इंदिरा नाम का एक ब्रांड लॉन्च किया है? तो वो कौन सी कंपनी है? आपका ऑप्शन जो है नीचे दिया गया है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो सी होगा, आदित्य बिरला। आदित्य बिरला ग्रुप है जिसने इंदिरा नाम का एक ब्रांड लॉन्च किया है जो कि आभूषण बाजार में एंट्री ले। क्वेश्चन नंबर फोर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसका सपना देखने के लिए बहुत सारे लोग दिल्ली जाते हैं, बहुत सारी जगह बहुत सारी तैयारी करते हैं, और वो है यूपीएससी। यूपीएससी के हेड जो है फर्स्ट अगस्त से चेंज हो रहे हैं, तो वो कौन है इसके? तो आपका चौथा क्वेश्चन जो है इसी पे है, एक अगस्त से यूपीएससी का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? इसके ऑप्शंस आपके नीचे दिए गए हैं, कमेंट में जवाब जरूर बताइए। तो इसका सही जवाब होगा बी, प्रीति सूदन, जो कि यूपीएससी का हेड बनी है एक अगस्त से, आज से ही वो हेड है यूपीएससी के। प्रीति सूदन जो कि पहले फॉर्मर यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी थी और अब यूपीएससी की हेड बनी। क्वेश्चन नंबर पांचवा, भारत को वो कौन सा राज्य है जो कि एकमात्र राज्य है जो कर मुक्त बन गया है? वहां की सरकार आपके वेतन से कोई भी कर नहीं लेगी। क्वेश्चन नंबर फाइव यही है और इसके ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो है सिक्किम, सी, जो कि एक ऐसा राज्य बन गया है जहां पे कोई आपके वेतन से कर नहीं लिया जाएगा। और ये जो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये करंट है और फर्स्ट अगस्त का है, तो इसे जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि अभी जल्दी रिसेंटली हुआ है और टेररिस्ट अटैक है ये। क्वेश्चन नंबर सिक्स ये है, ईरान में हमास के किस नेता की कथित तौर पर हत्या कर दी गई? ऑप्शंस आपके दिए गए हैं, तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा सी, इस्माइल हानिये, जो कि हमास के नेता थे और इनका हत्या कर दिया गया है। सातवां क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सेवी एक कंपनी है जिसने एक चैटबॉट लॉन्च किया है जो एक निवेशक चैटबॉट है, तो वो कौन सा है, इसी पे क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन ये है, सेवी द्वारा निवेशकों के लिए शुरू किए गए चैटबॉट का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा सी, सेवा। उस चैटबॉट का नाम है सेवा। एक संस्था आईएलओ, इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। इसी पे ये आठवां क्वेश्चन है जो है किस संगठन की भारत रोजगार रिपोर्ट के खिलाफ, किस संगठन की भारत रोजगार रिपोर्ट के खिलाफ केंद्र द्वारा शिकायत दर्ज करने की संभावना है? तो इसका जो सही जवाब होगा आईएलओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। नौवां जो क्वेश्चन है वो आपका फेवरेट है क्योंकि क्रिकेट तो आप सभी देखते हैं और उसी से रिलेटेड है। अभी जस्ट एशिया कप आने वाला है, उसी से रिलेटेड ही क्वेश्चन है। तो नौ क्वेश्चन ये है, एशिया क्रिकेट का, एशिया क्रिकेट परिषद का अध्यक्ष बनने के लिए कौन तैयार है? मतलब एसीसी के नए अध्यक्ष कौन बने? तो इसका सही जवाब होगा बी, मोहसिन नकवी, जो कि एसीसी के अध्यक्ष बनने के लिए तैयार है, जो कि अभी पाकिस्तान के क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष भी हैं। दसवां क्वेश्चन जो कि आपको प्राउड फील करवाएगा और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर याद रखिएगा। दसवां क्वेश्चन ये है, 2024 में सभी पांच भारतीय प्रतियोगियों ने किस आयोजन में पदक जीते हैं? कौन सा आयोजन हुआ था जिसमें पांच भारतीय थे और उन्होंने सभी ने पदक जीते, कोई ना कोई? तो इसका जवाब होगा सी, इंटरनेशनल फिजिक्स ओलंपियाड, जो कि बहुत ही हाई लेवल का एग्जाम है और इसमें हमारे पांच इंडियंस गए थे जो सभी ने पदक जीते हैं, जिसमें से दो लोगों ने गोल्ड जीता है। और आपको बता दें कि चौवनवा ओलंपियाड फिजिक्स ओलंपियाड प्रतियोगिता था जिसमें पांच भारतीयों ने पदक जीते हैं। ये हैं उनके नाम। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं डेली आपको ऐसे करंट अफेयर देता रहूँगा और शेयर जरूर करिए अपने दोस्त का जो SSC CGL की तैयारी।